नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं कि जो इसरो के जो नए अध्यक्ष एस सोमनाथ जी, उन्होंने उन्होंने क्या-क्या कंट्रीब्यूशन किया है, जो अभी इनको चेयरमैन बनाया गया है, तो इनके थोड़े बहुत हम कंट्रीब्यूशन को हम जानेंगे। साथ ही साथ इसरो के सामने अब आने वाले टाइम में कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स, कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं, अ, 2021 में कौन-कौन से, अ, मिशंस को कंप्लीट कर लिया है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। ओके, तो बात करते हैं एस सोमनाथ जी के बारे में। तो इनको अध्यक्ष बनाया गया है, 3 साल इनका कार्यकाल रहने वाला है। के शिवम की जगह, के शिवम जो इनसे पहले चेयरमैन थे उनकी जगह पे ये आए हैं। अभी आपके सामने मैं एक लिस्ट लेके आऊंगा जहां पर सारे चेयरमैन जो इसरो के जो चेयरमैन हैं वो मैंने आपके सामने वहां पर दिखा दूंगा कि आप इन सब चीजों को देखिए, लिखने की जरूरत नहीं है, एक पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा आपको टेलीग्राम चैनल का, तो वहां पर आप जाकर, अ, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां से आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो लिखने की टेंशन नहीं लेनी है। अच्छा, ये एक रॉकेट साइंटिस्ट हैं, अ, एस सोमनाथ जी। अच्छा, यहाँ पर इन्होंने क्या-क्या कंट्रीब्यूशन दिया है, तो देखिए पीएसएलवी और जीएसएलवी ये लॉन्च व्हीकल है। लॉन्च व्हीकल बोले तो सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजना होता है तो किसके द्वारा भेजा जाता है, तो एक कोई ना कोई तो साधन चाहिए, तो ये वही साधन होता है। हिंदी में साधन कह लो, इंग्लिश में व्हीकल कह लो इसको। पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी सैटेलाइट को लॉन्च करने वाला व्हीकल। पोलर का मतलब पोलर ऑर्बिट में, और जियो का मतलब यानी जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट यानी जियो ऑर्बिट के अंदर। अभी बताऊंगा इनमें क्या-क्या फर्क है, कहां कहां पर कौन से ऑर्बिट के अंदर भेजा जाता है। तो पोलर, अ, पीएसएलवी और जीएसएलवी, जीएसएलवी का एडवांस सिस्टम है ये एम के थ्री, इनके विकास में इनका योगदान रहा है। अच्छा, 2003 में ये परियोजना, परियोजना में शामिल हुए थे, G S L V M K three की परियोजना में शामिल हुए थे, और 2010 से लेकर 2014 तक ये इसके डायरेक्टर के तौर पे इन्होंने काम किया है। ये सिस्टम इंजीनियर लॉन्च व्हीकल में एक्सपर्ट हैं। अच्छा, इस साथ ही साथ ये cryogenic engine के लिए भी इन्होंने, मतलब जो भारत अपने लिए स्वदेशी निर्माण कर रहे हैं, अ, cryogenic engine, उनके काम में भी इनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा है। cryogenic engine मतलब काफ़ी ज़्यादा एक एडवांस टेक्नोलॉजी है जो भारत को मतलब बहुत चुनिंदा देशों में लाकर खड़ा कर देती है जिनके पास ये टेक्नोलॉजी है। अभी आने वाली, अ, स्लाइड्स के अंदर आपको दिखाने वाला हूं कि भारत किन किन देशों में शामिल हो गया है अपनी इसरो के कारण, जिन्होंने इतनी डेवलपमेंट कर ली है। अच्छा, यहाँ पर आपके सामने एक लिस्ट है कि अब तक कितने, अ, चेयरमैन हुए हैं। जो यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है Vikram Sarabhai, जो यहाँ पर इनका कार्यकाल भी है, स्टार्ट और एंड, और इनकी टेन्योर, इनका जो टर्म जो लेंथ है वो यहाँ पर है। अच्छा, यहाँ पर इलेवेंथ है ये एस सोमनाथ जी, किन की जगह पर आए हैं, के सिवन की जगह पर आए हैं, जो 4 साल तक इनकी जो टर्म लेंथ रही है। अच्छा, अभी यहाँ पर इनकी 3 साल होने वाली है।
आने वाले टाइम में मे बी सरकार एक साल और बढ़ा दे, ये कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि जैसे के सिवन जी थे, इनका एक साल टेन्योर बढ़ाया गया था, तो यहाँ पर एग्जैक्ट टाइम नहीं लिखा गया है कि कब तक ये होने वाले हैं, अभी कुछ नहीं पता है। हाँ, 14 जनवरी 2022 से इन्होंने अपने पद को संभाल लिया है, तो ये चीज़ याद रखने वाली है। अच्छा, इसरो के बारे में हम बात करते हैं। भारत की एक अग्रणी अंतरिक्ष अन्वेषण एजेंसी है जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। गठन कब हुआ था? 1969 में इसका गठन हुआ था। काम क्या था कि अंतरिक्ष में स्पेस को मतलब आ, स्पेस रिसर्च में इसका योगदान देना था। इस दृष्टि से इसका काम, इसका विका, मतलब कि इसकी स्थापना की गई थी। अच्छा, यहाँ पर जब इसरो आया तो क्या इसरो से पहले कुछ और था नहीं क्या? अरे था, बेशक था। 1962 में I N S I N C O S P A R यानी Indian National Committee, Indian National Committee for Space Research, ये थी। 1962 में इसका गठन किया गया था और इसकी जगह पर इसरो की स्थापना की गई, यानी Indian Space Research Organisation की स्थापना की गई थी। अच्छा, इसके संस्थापक किसको माना जाता है? इनके संस्थापक को माना जाता है जो यहाँ पर आपके सामने कहा है, हाँ, जवाहरलाल नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी और वैज्ञानिक Vikram Sarabhai. तो इन दोनों को इस संस्थान का मतलब आ, मतलब कि यहाँ पर कह सकते हैं कि इन्होंने शुरुआत की थी। इसरो की कुछ उपलब्धियों के बारे में बात करें तो सबसे पहली जो सैटेलाइट थी किसको, कौन सी थी? आर्यभट्ट थी। 19 अप्रैल 1975 के 1975 में ये सोवियत संघ यानी यूएसएसआर, उस वक्त यूएसएसआर हुआ करता था, 1991 में यूएसएसआर से रूस बन गया, तो यूएसएसआर हुआ करता था, उनकी हेल्प से हमने ये आर्यभट्ट को अपनी पहली सैटेलाइट को लॉन्च किया था। 1980 में आते आते हमने खुद अपने दम पर रोहिणी, रोहिणी को खुद अपने दम पे S S L V three के द्वारा, यानी एस एस एल वी, दो बार एस एस बोल के एक बार ही है, एस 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 एल वी के द्वारा हमने इसको लॉन्च किया था। भारत ने खुद अपना एक लॉन्च व्हीकल बनाया था, उसके द्वारा 1980 में रोहिणी को लॉन्च किया गया था। इसके बाद हमने पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो यहाँ पर पोलर ऑर्बिट में छोड़ने के लिए, फिर G S L V geosynchronous satellite launch vehicle जिसको हम जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में छोड़ने के लिए हमने इनका बहुत अच्छे से सक्सेसफुली इनका यूज कर लिया था, इनको डेवलप कर लिया था। अच्छा, आपके सामने यहाँ पर एस एल वी थ्री ये रहा, पी एस एल वी ये है, A S L V, G S L V one and two और ये एम के थ्री जो काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, इसके तौर पर विकास के तौर पर ये काम कर रहे थे एस सोमनाथ जी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है M E O L E O, low orbit medium हो गया। तो यहाँ पर आपके सामने ये जी ई ओ यानी जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट है ये एक तरीके का। तो यहाँ पर ये पृथ्वी से कितनी दूरी है ये पैंतीस हजार आठ सौ अड़तीस यानी लगभग छत्तीस हजार, छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर सैटेलाइट को स्थापित करना, ये जियो सिंक्रोनस है। अब यहाँ पर क्यों स्थापित किया जाता है? क्योंकि यहाँ पर ही अगर स्थापित करते हैं तो ये उतनी ही दूरी में घूमती है जितनी पृथ्वी अपने टाइम में घूमती है, यानी 24 घंटे में अगर एक चक्कर पूरा कर रही है तो मतलब कि ये भी सैटेलाइट उतनी ही स्पीड से यहाँ पर घूम रही होगी। क्लियर? और ये यहाँ पर जितनी नजदीक होगी वो उतना ही जल्दी इसके चक्कर नजदीक कंप्लीट कर लेते हैं।
अच्छा, इसके बाद भारत इसरो के और क्या-क्या काम किए हैं इनके ऊपर देखें तो एक आई आर एन एस एस और एक गगन, दो स्वदेशी उपग्रह इन्होंने तैनात किए थे। I R N S S का जो यूज है वो नेविगेशन के लिए यूज किया जाता है, जो हिंद महासागर के अंदर हमारे जो नेविगेशन, जो हमारी जो जहाज है वो नेविगेशन का यूज कर सके, इसका इन उपग्रहों के इन उपग्रहों का यूज करके नेविगेशन में उनका यूज किया जा सके। दूसरा गगन है जिनका यूज हम ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम में यूज कर सकते हैं। ये दो चीजें हमने की हैं। अच्छा, 2014 में इसरो ने जी सेट फोर्टीन जी एस एल वी डी द्वारा इसको लॉन्च किया था, जो cryogenic engine से बना हुआ था। काफी इंपॉर्टेंट है। केवल ये टेक्निक किनके पास है? दुनिया के छह देशों में के ही पास है, जो भारत अब उसमें शामिल हो गया, मतलब भारत अब छठा देश बन गया है जिनके पास क्रायोजेनिक टेक्निक है। काफी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसरो के लिए कुछ उल्लेखनीय खोजों में देखिए, इसरो ने एक मार्स ऑर्बिटर मिशन लॉन्च कर दिया था जो कामयाब हुआ था, जिसके तहत अब इसरो जो है मतलब कह सकते हैं कि पूरी दुनिया में चौथा देश ऐसा बन गया जो मार्स के ऑर्बिट में पहुंच गया था। भारत ने 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान 1 के बाद अपना दूसरा चंद्रयान लॉन्च किया था, Chandrayaan-2. खैर, इसका रोवर उतर नहीं पाया था, ये हाफ सक्सेस हुआ था, हाफ सक्सेस नहीं हो पाया था। अब इसरो की जो प्रमुख उपलब्धियां 2021 में क्या रही हैं, एक अमेजोनिया 1 करके एक हमने एक सैटेलाइट लॉन्च की थी, जिसका काम था कि अमेज़न में जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है उसके ऊपर निगरानी कर सके। फिर एक हमने यूनिसेट लॉन्च किया था जिसमें 3 उपग्रह थे जो रेडियो रिले सेवाएं प्रदान करते थे। फिर एक सतीश धवन उपग्रह हमने लॉन्च किया था, स्मॉल था, नैनो उपग्रह था, जिसका काम था कि मौसम के बारे में जानकारी देना और लॉन्ग रेंज डिस्टेंस के लिए मतलब कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को प्रदर्शित करना। अच्छा, इसके बाद आने वाले टाइम में इसरो क्या-क्या करने वाला है, तो एक Gaganyaan Mission जो है वो 2023 में लॉन्च किया जाएगा। 2000, मतलब कि 2022 में, यानी इसी साल इसके लास्ट के थर्ड क्वार्टर के अंदर Chandrayaan-3 जो मिशन है उसे लॉन्च किया जाएगा। साथ ही साथ 3 ऑब्जर्वेटरी, अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट लॉन्च की जाएंगी। वो कब की जाएंगी? 2022 के ही लास्ट में ही इनको लॉन्च किया जाने वाला है। एक ई ओ एस फोर है, एक ई ओ एस सिक्स है जिनको पी एस एल वी के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, और एक है ई ओ एस टू जिसको एस एस एल वी के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। अच्छा, कब तक, कब लॉन्च कर दिया जाएगा? 2022 के लास्ट थर्ड क्वार्टर में ही इनको लॉन्च कर दिया जाएगा। आगे बातें करें तो शुक्रयान के लिए भी हम क्या कर रहे हैं कि एक योजना बना रहे हैं, एक मिशन बना रहे हैं। अभी उसको एक टेम्पररी तौर पर शुक्रयान मिशन कहा जा रहा है। भारत अपने आने वाले टाइम में 2030 में खुद का एक अंतरिक्ष स्टेशन लॉन्च करने जा रहा है। अभी आपको बता दें कि चीन ने हाल फिलहाल में अपना एक अंतरिक्ष स्टेशन लॉन्च कर दिया है, 2021 में इसने लॉन्च कर भी दिया है। अंतरिक्ष स्टेशन क्या होता है ये आपके सामने रहा, एक तरीके का एक फ्लैट समझो, जो हम यहाँ पर धरती पर रह रहे हैं ना एक फ्लैट के अंदर, वो एक फ्लैट अब एक अंतरिक्ष के अंदर घूम रहा है। अब ये जो आप देख रहे हो ये एक यूएस, रूस और कनाडा, यूरोप, रूस, कनाडा, यूरोप, अपना ये यूरोप हो गया ना यहाँ पर, ठीक है, हाँ, इन देशों ने, अच्छा मैं कोई भूल तो नहीं रहा हूँ ना शायद, हाँ, इन देशों ने अपना एक साथ करके इस आ, इसको लॉन्च किया था। अब इसके बाद क्या है कि 2025 में 2025 में ये एक्सपायर हो रहा है, काफ़ी सारी जो कंडीशन है इसमें एक्सपायर होने वाली है, जिसमें रूस ने कहा है कि मैं इससे बाहर निकलने वाला हूं, कि मैं अपना एक अलग से स्पेस रिसर्च, मतलब एक क्या कह रहे हैं इसको, स्पेस, अभी मैं भूल गया यार नाम, अभी मुंह पर ही था, हाँ, अंतरिक्ष स्टेशन, यानी एक अंतरिक्ष स्टेशन जो है मैं खुद का लॉन्च करने वाला हूँ, ये रूस ने अभी बात बोली है। अच्छा, इसके अलावा चीन नहीं है इसके अंदर, हाँ सच्ची जापान है, मैं भूल गया था, हाँ जापान है इसके अंदर, चीन नहीं है इसके अंदर। अब चीन ने क्या किया, चीन ने अपना खुद का एक आ, स्पेस स्टेशन भेज दिया है। अब यहाँ पर ये 2021 में भेजा गया था, धीरे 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 इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा, ये आपके सामने इमेज भी लगी हुई है। और भारत क्या कह रहा है, भारत भी अपना 2030 में एक स्पेस स्टेशन भेज देगा खुद का। अब चुनौतियां क्या हैं, देखिए चुनौतियां ये हैं कि अब हमारा सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट हिस्सा ही जो है अर्थव्यवस्था का, मतलब कि भारत का योगदान सिर्फ वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो सिर्फ दो परसेंट ही है इसरो का, मतलब इतनी सारी एजेंसीज हैं, हम सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट ही हिस्सा वहां पर दे पा रहे हैं, तो काफी कम है। अच्छा, कुछ अंतर्राष्ट्रीय संधियां, जैसे कि भारत ने वर्तमान में अंतरिक्ष गतिविधियों, वर्तमान में दो राष्ट्रीय नीतियों के साथ कुछ अंतर्राष्ट्रीय संधियों में शा, शासित है, जो है एक सेटकॉम है और एक है आरएसडीपी। सेटकॉम की स्थापना 1997 में हुई थी। अच्छा, 2000 में इसके अंदर कुछ टर्म्स को रिवाइज किया गया था, मतलब कुछ टर्म्स इसके अंदर लागू की गई थी। आरएसडीपी, आरएसडीपी को 2001 में पेश किया गया था और इसको रिवाइज किया गया था 2011 के अंदर। अब घरेलू अंतरिक्ष कानून नहीं होना, अब देखिए हाल फिलहाल में पहले कभी जरूरत पड़ी नहीं थी कि हमें कभी कोई कानून की जरूरत पड़ेगी अंतरिक्ष को, क्योंकि इसको एक इंटरनेशनल मुद्दे के रूप में देखा जा रहा था। लेकिन अब धीरे धीरे बहुत सारी कॉमर्शियल चीज़ें, बहुत सारे प्राइवेट प्लेयर जो हैं वो अब अंतरिक्ष में को एक तरीके से अपना एक व्यापार के तौर पर इसको देखने लगे हैं और वहाँ पर काफ़ी सारे मिशन वो करने लगे हैं। जैसे आपको पता है कि एलन मस्क का स्पेस एक्स करके एक एजेंसी है जो टूरिज्म को प्रमोट कर रहे हैं, वहाँ पर वो सैटेलाइट से इंटरनेट प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। जेफ बेजोस की ब्लू ओरिजिन करके एक कंपनी है जो खुद एक टूरिज्म को, स्पेस टूरिज्म को प्रमोट कर रहे हैं। तो पहले इतनी जरूरत नहीं थी, लेकिन अब जरूरत आ पड़ी है कि एक कुछ कानून बनाए जाए वहां पर। आगे कि क्या क्या कदम उठाए गए हैं ये आपको याद रखने हैं। नेशनल अंतरिक्ष राष्ट्रीय राष्ट्रीय परिवहन नीति NSTP, in space, new space India limited, भारतीय अंतरिक्ष संघ, ये इंग्लिश और हिंदी दोनों के अंदर आपको अवेलेबल है। अच्छा, फिर से बता देता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी। अच्छा, आने वाले टाइम में क्या है, देखिए आने वाले टाइम में देखिए आपको पता है कि जैसे एस्ट्रॉइड माइनिंग हो रही है, यानी चीन जो है काफ़ी सारे एस्ट्रॉइड के ऊपर, मतलब एक मिशन जो उन्होंने भेजा है।
कि वो एस्ट्रॉइड में जाकर खोजेंगे, वहां पर कुछ मिनरल्स उनको मिल जाए तो। तो ये चीज़ें चल रही हैं, यानी एस्ट्रॉइड माइनिंग चल रही है। देख रहे हैं कि दुनिया किस लेवल पे जाके पहुंच गए। अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए, स्पेस टूरिज्म के लिए सैटेलाइट लॉन्च हो रही हैं, डीप स्पेस एक्सप्लोरेशन यानी काफ़ी अंदर तक जाके स्पेस को एक्सप्लोर करेंगे, सैटेलाइट से इंटरनेट प्रोवाइड करना, ये सारी चीज़ें जो है वो इकोनॉमी का साधन बनते जा रही हैं। लेकिन भारत क्या कर रहा है, देखिए भारत के पास काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे कि कॉस्ट इफेक्टिव टेक्नोलॉजी। भारत के पास कम कम रुपए के अंदर हम काफ़ी बढ़िया एक टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ के जो भारत के पास युवा बहुत ज़्यादा हैं जो अपना स्टार्टअप करना चाह रहे हैं, टेक्नोलॉजी की अच्छी खासी नॉलेज है, इसरो के पास इतनी कैपेबिलिटी है, तो इतना कुछ होते हुए तो देखा जाए तो भारत के पास वो एक क्षमता है कि आने वाले टाइम में भारत एक वर्ल्ड का लीडर बन सकता है इस ग्लोबल स्पेस इकोनॉमी के अंदर। लेकिन इसके लिए हमें जरूरत है कि हम कुछ रेगुलेशन को, डोमेस्टिक स्पेस लॉ को एक अच्छे से लागू कर सकें। ये हमारे ही हाथ में है कि हम इन सब चीज़ों का यूज़ करके भारत को एक बेहतर फ्यूचर दे सकते हैं या फिर उसे ख़राब कर सकते हैं। तो ये तो था एक Indian Space Research Organisation ISRO के बारे में एक छोटी मोटी जानकारी। आई होप सो आप लोगों को ये चीज़ें पसंद आई होंगी। पसंद आई होंगी तो आप लाइक कर सकते हैं वीडियो को, साथ ही साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए चैनल को भी और वीडियो को भी। और हाँ, एक बार फिर से आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.